इसमें लेहर रख्मानिल है। स्टूरें आपके पास लेक्टर नुबर एट है जो के प्रिजेंटेशन ओफ डेटा से ही रिलेट का रहे है। प्रिजेंटेशन ओफ डेटा से रिलेटेट हम बहुत सारे अपको प्रिजेंटेशन लेक्टर में दिशक्स का चुके हैं। और इसमें भी हम एंपको डिसक्स करेंगे जो के उन्हाल डियाग्राम से रएट का हैं। अब फर्स्ट आमारे को आज के है कि विच अप दू फॉलिंग इस वन डायमेंशन डायम्स तूडियन अगर आप बीच्च लेवल पर जाकर देखोगे तो मैंने आपको लेक्चर जो चप्टर नुबर टू है उसमें करवाया हुए के वन डायमेंशन डायम्स कौन से हैं तू इस वन डायमेंशन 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 डायम of two dimension diagram two dimension diagrams के है square diagram है no multi diagram or rectangular है multi diagram जो है वो हमारे पास क्या जाते है two dimension में multi diagram में मैं पास क्या होते है two and more variables discuss करका हो रहे होते है two dimension diagrams में जब आपके पास two more variables discuss होते हैं that's includes in the two dimension diagram इसी दर हम कहते है which statement is true आपके बास two statements लेगे हैं और कहते हैं कि आपको क्या लगते है statement से कौन statement true है आपके बास histogram and histograms are similar look है pie chart या oj जो है वो similar look है क्यूब in square तो student आपने पड़ा है और इनकी मैंने जो shapes है वो भी बना के बताए हैं पर इनसे related आपको examples भी करवाई नहीं है presentation of data again and again बताएं presentation of data जो chapter है BSC level पर आपने उसमें जाकर देखें आपको तमाम shapes with example संजाएं में तो हम कहते है histogram and histograms जो हैं वो similar look देते हैं अब अधिये curve जो है वो occur करता है कहां पर more than type distribution less than type distribution यह बोत है अन्वी तो हमेरे पर जो ujjiv होते हैं in which we are discussing about the cumulative frequencies आपके पास ujiv curve में क्या होता है cumulative frequencies given होती है तो हम कहते हैं तो हम कहते हैं बोत A and B के लिए होते हैं इसी तरह इन अजिव curve जो है points are plotted value अब जो आपकर बनारे हो अजिव curve तो आपने जो points plot करने हैं उसमें क्या दो चीज़े लिने हैं क्या values and frequencies लिनी है तो स्टूडेंट में आपको गेन होता है कि जो एजिव है जब हम more than and less than की बात करने इस mean cumulative frequencies is used cumulative frequencies क्या होता है for number 1,2,3,4 यह आपके पास frequencies है cumulative frequencies आपके पास क्या होता है आपनी cumulative frequencies को अकटा करते जाना है यहां आपके पाफ 1 है आप इसको 2 में add करो तो 3 हो जाएगा 3 को 3 में add करो 6 हो जाएगा 6 को 4 में add करो 10 हो जाएगा तो जो और अजेव कर्ड होता है यहीं और एक है और सथो जाएगा and cumulative frequencies को 2 हो जाएगा ओ मितमा कर्ण यहीं जाएगार भी एट अगर आप किसी भी टेस्स की तियारी कर रही हो तो आपको MCQs जो हैं वो जादा से जादा बता होने चाहिए तो स्टूर्ण मेरी कोशिज इंशनलने नेक्स लेक्टर में मैं आपको मजीद इस चैप्टर से रिलेटेद MCQs करवाँ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है इसमें या कहीं सी भी समझ नहीं आई तो आप मुझे देख सकते हो इसमें कोई भी न्यू चीज नहीं है जो BSE level पर मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ वही चीजे अगेन एन अगेन रपीट हो रही हैं सिर्फ अब आपस ट्रू आंसर पूचा जा रहे है विद रीजन के अगर आप इस आंसर को स्लेक्ट कर रहे हो तो आप क्या रीजन है अगर आप किसी भी टेस्स की तेयरी कर रहे हो जिसतर नेक्सट आपके पास लेक्शिशेप के रिए आ रहे है,Statistic related interviews हैं उन्हें भी भी त्यारी कर सकते हो और ये best book है यहां से भी त्यारीग कर सकते हो बाकी मैं आप को गण को नाम भी बता नेक्स लेक्टर्स में ताकि आप अच्छे तरीके से अपनी त्यारी को कॉंटिन्यू कर सुकूए अपनी दौाओं में याद रखिएगा अल्ला पिस